स्मोक और फॉक दोनों ही मौसम की तबदीलि की वजा से होते हैं कि जोकर समोक और फॉक दोनों का मिक्स्चर हैं यह जादर तर इंडस्ट्रियल एरियाज और अर्बन एरियास में होता है हवा में मुझूद air pollutants जैसे के nitrogen dioxide और sulfur oxide हवा में मिलकर आपके respiratory system के लिए बहुत dangerous हो जाते हैं ये chemicals हवा में मिलके आपके lungs में जाके आपके respiratory system को बहुत effect करते हैं आपको इस bronchitis और बहुत सारे मसले हो सकते हैं Smog की वज़ा से आपको eye infection और throat infections भी बहुत regular basis पे रह सकता है Fog जो के दूसरी तरफ हवा में moisture की वज़ा से होता है ये सद्यों के मौसम में होता है इसकी वज़ा से आपकी roads की visibility बहुत काम हो जाते हैं जिसकी वज़ा से अकसर आपको traffic jam और accidents होते हैं Fog की वज़ा से बहुत जादा हाथाथ पेश आते हैं इसलिए जिब smog और Fog का मौसम आता है तो हमें बहुत ध्यान रखना चाहिए अपने और अपने it get के लोगों का ख्याल रखना चाहिए मास पहने ताक्या आपका respiratory system destroyer now आप बहुत सारी बेमारियों से भी ऐसे बात सकते हैं इसी तरह क्योंके Fog की वज़ा से visibility बहुत कम होती है तो आप बहुत सारे traffic पे भी ध्यान दे सकते हैं जिसे कि headlights on करना, बहुत speed maintain करना, distance से गारी चलाना और अपनी brakes को भी हर time maintain रखना ये कुछ चीज़ें follow करके आप अपनी सेहत का भी ख्याल कर सकते हैं और बहुत सारे हाथ साथ से भी बच सकते हैं अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो comment, share और like करें